Hello everyone, welcome back. So ये लेक्चर में हम सीखेंगे कि Place of Supply जो मैंने आपको लास्ट टाइम थियोरेटिकल बेस समझाया था उसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाइड करके समझते हैं, और इस पूरे सेशन में आपको थोड़े प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा कि किस तरीके से Place of Supply को हमें सॉल्व करना है, किस तरीके से Place of Supply के जो पॉइंट्स है वो आपको ध्यान रखने। सो, हमने क्या किया था, हमने Place of Supply जो है वो शुरू किया था। अगर हम Place of Supply की बात करें तो ये अपने आप में एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। अभी आप कहेंगे सर ये इम्पॉर्टेंट पार्ट क्यों है, Place of Supply why it is important. तो ध्यान से समझते हैं। पहले अगर हम Supply की बात करते हैं तो हमने Supply के बारे में दो चीज़ें सीखी थी। क्या सीखा था हमने? Supply जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। Is divided into how many parts? Is divided into two parts, ठीक है ना, दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। थोड़ा सा अच्छी तरीके से प्रेजेंट कर लेते हैं इसको ताकि आपको प्रॉपरली फिर क्या हो जाए, समझ में आ जाए। तो Supply की अगर बात करें तो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक होता है हमारा इंटर स्टेट Supply, ठीक है, कौन सा है हमारा इंटर स्टेट Supply, और दूसरा हमारा होता है इंट्रा स्टेट Supply. तो we have two types of supply. Number one is called as interstate and number second is called as intrastate. I hope कि ये कंसेप्ट्स तो आपके अभी क्लियर हुए ही रहेंगे कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपको ध्यान रखने हैं। देखो इंटरस्टेट और इंट्रास्टेट में अगर हम देखें तो बेसिकली इसको याद रखने का एक तरीका मैंने आपको बताया था। इंटरस्टेट जो Supply है वो आउटसाइड द स्टेट का Supply है। आउटसाइड द स्टेट मतलब क्या है, इसमें ना दो स्टेट्स इन्वॉल्व होंगे, two states will be involve. तो अगर दो स्टेट्स इन्वॉल्व है तो that is called as inter state supply. और अगर Supply विद इन द स्टेट है, विद इन द स्टेट का मतलब एक ही स्टेट में अगर आप सेल कर रहे हो तो उसे हम कहेंगे इंट्रा स्टेट Supply. मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल लूँ अगर, तो एग्जाम्पल में अगर हम देखें कि हम मुंबई से गुड्स को बेच रहे हैं, मुंबई से हमने क्या किया, गुड्स को सेल कर दिया। कहाँ सेल कर दिया? से फॉर एग्जाम्पल हमने गुजरात में सेल कर दिया। अगर हम मुंबई से गुजरात में सेल कर रहे हैं गुड्स तो यहाँ पे कितने स्टेट्स इन्वॉल्व है? तो आप कहेंगे सर यहाँ पे तो दो स्टेट्स इन्वॉल्व।
So whenever two states are involved it is called as interstate supply, and whenever only single state is involved, एक ही स्टेट में अगर आप गुड्स बेचोगे तो उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे इंट्रा स्टेट Supply. तो ये प्रॉब्लम क्या है सर? आप कहेंगे कि बार बार सर हमको एक ही चीज़ आज बता रहे हो कि इंट्रा स्टेट इंटर स्टेट, तो थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाइड करने के लिए तो हमने लास्ट टाइम देखा था वो सारी चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। इसके लिए हमने क्या किया था, एक थ्योरेटिकल बेस ऑलरेडी समझ लिया। तो अगर हम ध्यान से देखें इसको तो यहाँ पे मुंबई भी इन्वॉल्व है और यहाँ पे गुजरात इन्वॉल्व है। तो प्रॉब्लम क्या होता है Place of Supply में, अगर आपने गलत Place of Supply डिसाइड कर लिया तो प्रॉब्लम ये होगा कि Place of Supply गलत होने की वजह से कौन से टाइप का टैक्स लगेगा वो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। अगर हम मुंबई में गुड्स बनाएँगे और गुजरात में बेचेंगे तो गुजरात के लिए ये जो टैक्स है वो गुजरात गवर्नमेंट को थोड़ा मिलेगा, थोड़ा सा टैक्स इसमें से सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाएगा, और इसमें कौन से टाइप का टैक्स लगेगा, it will be IGST which is called as integrated goods and service tax. तो ऐसे केस में कौन सा टैक्स लगेगा, it is integrated goods and service tax. तो integrated goods and services tax लगेगा। और अगर हम इंट्रा स्टेट की बात करें तो यहाँ पे हम एक एग्जांपल लेंगे। अगर हमने से फॉर एग्जांपल मुंबई में गुड्स बनाए और मुंबई से हमने गुड्स को सोल्ड कर दिया, से फॉर एग्जांपल नागपुर में कर दिया। अगर हम मुंबई से गुड्स को सेल कर रहे हैं नागपुर में, तो if you can check over here, Mumbai भी महाराष्ट्र में है और नागपुर भी महाराष्ट्र में है। ऐसे केस में कौन से टैक्स लगता है? ऐसे केस में लगता है CGST plus SGST, that is called as central goods and services tax and state goods and services tax. This is the simple concept of the part related to supply. अब जो Place of Supply के जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो थोड़ा सा हम देखेंगे। देखो Place of Supply में कैसे टाइप का पार्ट रहता है वो पहले ध्यान से समझ लेते हैं कि Place of Supply एक्चुअली होता क्या है। तो इसको थोड़ा सा हम चार्ट से समझते हैं तो किस तरीके से Place of Supply है। अगर हम Place of Supply की बात करें तो अगेन वही पार्ट है, थोड़ा सा इसको प्रॉपरली समझते हैं। तो Place of Supply is important. अगर हम Place of Supply की बात करें तो Place of Supply में दो पॉइंट्स हैं हमारे। एक है हमारा फर्स्ट पॉइंट और दूसरा जो पॉइंट है that is the second one.
ठीक है, अभी हम अगर फर्स्ट पॉइंट की बात करें तो फर्स्ट पॉइंट है place of supply related to goods, और दूसरा जो पॉइंट है that is place of supply related to your services. तो एक है हमारा place of supply related to goods और दूसरा पॉइंट है हमारा place of supply related to services. काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर हम इसको ध्यान से देखें तो ये place of supply related to जो गुड्स है वो फर्दर दो पॉइंट्स में डिवाइड होगा। ठीक है, ये फर्दर किसमें डिवाइड होगा, दो पॉइंट्स में डिवाइड होने वाला है। अगर हम फर्स्ट वाला पॉइंट देखें तो that is supply within India. ये क्या है, Supply विद इन इंडिया। ठीक है, इसमें सिंपल चीज़ें हैं, Supply हम इंडिया के इंडिया में ही करेंगे। इसके लिए अगर हम बात करें तो सेक्शन अंडर सेक्शन 10, जो सेक्शन 10 है वो इसके लिए कवर होता है। और ये सेकेंड पार्ट जो है that is related with your import and that is related with your export. तो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट इसमें कवर अप होते हैं। एंड इफ यू सी यहाँ पे आपका, अ, सेक्शन जो है 11 कवर अप होता है। अगर हम आगे बढ़े और सर्विसेज की बात करें तो ध्यान से काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है। सर्विसेज में भी दो पॉइंट्स है, सर्विसेज में भी आपके दो पॉइंट्स कवर अप होंगे। एक फर्स्ट पॉइंट जो है इसमें आएगा, अगर आपका लोकेशन जो है, लोकेशन ऑफ सप्लायर, ध्यान से लोकेशन ऑफ सप्लायर एंड जो लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट है, location of supplier and location of recipient, ये दोनों के दोनों अगर पॉइंट जो है that is in taxable territory. ये किसमें है, ये है आपके टैक्सेबल टेरिटरी में, दोनों के दोनों पॉइंट। तो यहाँ पे आपका सेक्शन 13 कवर अप होगा। तो section 13 will be cover over here. और अगर हम सेकेंड पार्ट देखें तो जो आपका लोकेशन ऑफ सप्लायर है या फिर आपका जो लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट है, इनमें से कोई भी एक या दोनों भी हो सकते हैं, नॉन टैक्सेबल टेरिटरी में है, नॉन टैक्सेबल टेरिटरी में होगा। तो यहाँ पे आपका कौन सा सेक्शन कवर अप होगा, यहाँ पे आपका सेक्शन, यहाँ पे आपका सेक्शन 12 कवर अप होगा। मैंने 13 लिखा, यहाँ पे 12 कवर अप होगा और यहाँ पे आपका सेक्शन 13 कवर अप होगा।
तो ध्यान से काफ़ी इंपॉर्टेंट। तो ये दो पॉइंट्स है, गुड्स एंड सर्विसेज। तो if you see supply within India, तो that will be covered under section 10। Supply related with import and export, that will be covered under the provisions of section 11. If you see the services, we have 2 points, the location of the supplier and the location of the recipient will be in the taxable territory under section 12 will be covered over here. And अगर आपका लोकेशन और आपका जो रेसिपिएंट है उनमें से कोई भी एक नॉन टैक्सेबल टेरिटरी में रहा तो फिर अंडर सेक्शन 13 वहाँ पे कवर अप हो जाएगा। अभी हम थोड़ा सा इसको एग्जाम्पल वाइज समझते हैं, ध्यान से काफ़ी सिंपल पार्ट्स में आपको समझाने का ट्राई करता हूँ ताकि आपको सिंपल चीज़ समझ में आ जाए। ठीक है, अभी हम क्या करते हैं एक एग्जाम्पल से समझ। ये है मिस्टर ए, यहाँ पे बैठा हुआ है बॉक्स में। मिस्टर ए जो है वो बंदा जो है वो मुंबई का है। मिस्टर ए कहाँ का है? मुंबई का है। और मिस्टर ए ने क्या किया, गुड्स को मैन्युफैक्चरिंग करके मुंबई में इसने गुड्स मैन्युफैक्चरिंग कर लिए और ये थोड़ा सा अच्छी तरीके से ये अपना बॉक्स आ गया। ये यहाँ पे बैठा हुआ है मिस्टर बी, ये दूसरे बॉक्स में बैठा हुआ है मिस्टर बी। और ये जो मिस्टर बी है, ये बंदा जो है, ये बंदा आपका रहता है गुजरात में। ठीक है, कहाँ रहता है? गुजरात। तो मिस्टर ए ने गुड्स को मैन्युफैक्चरिंग कर लिया और मिस्टर बी को उसने सप्लाई कर दिए 10 लैक्स के गुड्स। तो अभी आपको क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा कि मिस्टर ए ने मिस्टर बी को गुड्स सेंड कर दिए, अब मिस्टर बी के पास गुड्स आ गए, अब बताइए Place of Supply क्या होगा? क्या Place of Supply मुंबई होगा या फिर Place of Supply गुजरात होगा? तो मैंने सिंपल तरीका आपको बताया था। GST क्या है? GST is a destination based tax basically. तो ये तो प्रॉब्लमेटिक नहीं है। अगर हम मिस्टर ए की बात करें तो mister A is in Mumbai and he is sending the goods of rupees 10 lakhs to mister B. Mister B क्या है? गुजरात का है। तो आपका इस क्वेश्चन में Place of Supply क्या बनेगा? तो इस क्वेश्चन में आपका जो Place of Supply है वो बनेगा Place of Supply will be Gujarat. क्या बनेगा? Place of Supply will be Gujarat. और since Place of Supply is Gujarat, कौन से टाइप का टैक्स लगेगा इसके ऊपर? आईजीएसटी। मतलब क्या है कि अगर हम ध्यान से समझे तो Place of Supply का यूज क्या है? Place of Supply का यूज ये है कि Place of Supply से ही हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि whether CGST, SGST will be applicable और whether IGST will be applicable. That is very important calculation. ठीक है, अभी दूसरा एग्जांपल लेते हैं ताकि और थोड़ा सा आपको क्लियर हो जाए।
चलो दूसरे एग्जाम्पल में जाते हैं। दूसरा एग्जाम्पल काफ़ी इंपॉर्टेंट, यही एग्जाम्पल को कंटिन्यू करता हूँ। ये इधर ए बैठा हुआ है, ये इधर बी बैठा हुआ है, बाद में उसके अंदर लिख लेंगे, और ये इनके बीच में इधर सी भी आ गया है, ठीक है। तीन लोग बैठे हुए हैं, ध्यान से समझते हैं। This is mister A, this is mister B and this one is mister C. Mister A कहाँ का बंदा है? मिस्टर ए हमारा मुंबई में रहता है, महाराष्ट्र का बंदा है। मिस्टर बी कहाँ का है? मिस्टर बी है आपका गुजरात का बंदा, ठीक है। और मिस्टर सी जो है वो कोलकाता में रहता है। अब मिस्टर ए, मिस्टर बी और मिस्टर सी अगर हम ध्यान से देखें तो तीनों के तीनों डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में है। मिस्टर ए जो है he is the supplier because he is supplying the goods, ठीक है। मिस्टर ए क्या है? सप्लायर है। अभी मिस्टर ए ने, ध्यान से, मिस्टर ए ने मिस्टर बी को गुड्स क्या करने हैं? Supply करने हैं। तो मिस्टर ए ने क्या किया? मिस्टर ए ने मिस्टर बी को गुड्स Supply किए। Examples सेम है हमारा, टेन लैक्स के गुड्स को Supply कर दिया। अगर मिस्टर ए मिस्टर बी को टेन लैक्स के गुड्स को Supply करता है तो हमने अभी सीख लिया कि Place of Supply क्या बनेगा, Place of Supply बनेगा Gujarat. That is very simple example I have given. तो उससे तो आपका पॉइंट क्लियर हो गया कि Place of Supply गुजरात बनेगा। अब थोड़ा लाते हैं कहानी में ट्विस्ट। कहानी में ट्विस्ट ये है कि मिस्टर ए ने मिस्टर बी को जो गुड्स भेजने हैं तो मिस्टर बी बोलता है एक काम कर ले मिस्टर ए, मेरे बिहाफ पे तू गुड्स जो है वो मिस्टर सी को भेज दे। किधर भेज दे? मिस्टर सी को भेज दे, ठीक है। मिस्टर ए क्या कहता है मिस्टर बी को, सी को भेजू चलेगा, कोई इशू नहीं है। मिस्टर बी कहता है यस, तू मुझे गुड्स मत भेज, तू मेरे बिहाफ पे भेज। क्या बोला मैंने? मेरे बिहाफ पे गुड्स किसको सेंड कर दे? सी को सेंड कर दे। Now the question arises, goods किसके पास गए? मुंबई से गुड्स किसके पास गए? कोलकाता में गए हैं। मुंबई से गुड्स किसके पास गए? कोलकाता में गए। अभी थोड़ा सा इसको देख लेते हैं कि अगर ऐसे केस में आपको Place of Supply पूछा जाए तो क्या होगा। अगर मैं आपको थोड़ा सा इसका पॉइंट चेंज करके बता दूं तो देखो ध्यान से समझो, हम एक अजम्पशन लेते हैं, ये गुजरात को कट कर लेता हूं मैं, और समझो मिस्टर बी जो है, मिस्टर बी नागपुर का है। कहाँ का है मिस्टर बी? नागपुर का है।
अब सेम कंडीशन सेम सिनेरियो है, मैंने सिर्फ उसको चेंज करके नागपुर कर दिया ताकि आपको ये फंडा समझ में आए एग्जैक्टली कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। मिस्टर ए ने मिस्टर बी को गुड्स सेंड किए थे टेन लैक्स के, लेकिन मिस्टर बी कहता है कि तू नागपुर में गुड्स मत सेंड कर ले, तू काम कर, एक मिस्टर ए को बोलता है कि मिस्टर ए मेरे बिहाफ पे तू मिस्टर सी को गुड्स भेज देना, और सी जो है वो कोलकाता का है। अभी प्रॉब्लम ये अराइज होगा, अभी मैं आपको क्वेश्चन एक पूछ रहा हूं कि बताइए Place of Supply इस सिचुएशन में क्या होगा, what will be the place of supply under this situation. तो आप कहेंगे सर Place of Supply होगा कोलकाता, बिकॉज गुड्स कहां से कहां गए, तो गुड्स ए मुंबई का है, मुंबई से गुड्स गए कोलकाता में, तो फिर कौन सा होगा Place of Supply, कोलकाता होगा। अगर आप मुझे कहते हैं कि Place of Supply कोलकाता होगा, तो फिर हम अगर देखें तो रूल कहता है मुंबई एक स्टेट है, कोलकाता एक स्टेट है, तो अगर हम देखें यहाँ पे कौन से टाइप का Supply कवर हो रहा है, यहाँ पे इंटर स्टेट Supply है, और जहाँ पे भी इंटर स्टेट Supply होता है वहाँ पे कौन सा टैक्स लगता है, आईजीएसटी लगता है। बट अगर आप मुझे कहते हैं कि sir Place of Supply sir Nagpur है, तो नागपुर और मुंबई दोनों के दोनों महाराष्ट्र में है, अगर हम नागपुर को Place of Supply अज्यूम करें तो फिर आपका जो Supply होगा वो कौन सा होगा, वो आपका रहेगा इंट्रा स्टेट Supply, और वहां पे सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी अप्लाई होगा। और वहां पे अगर सीजीएसटी और एसजीएसटी अप्लाई होगा तो वो इंट्रा स्टेट Supply माना जाएगा। लेकिन इस केस में अगर आपने Supply गलत मान लिया तो प्रॉब्लम क्या होगा, आप कहेंगे सर कोई इशू नहीं है, आप Supply कोई भी मान लो, टैक्स तो गवर्नमेंट को ही भरना है आपको। अगर हमने Supply गलत मान लिया तो we will be charging different tax, we will be charging IGST. हमें चार्ज करना चाहिए था सीजीएसटी और एसजीएसटी, और हमने चार्ज कर लिया आईजीएसटी। तो, तो ऐसे केस में प्रॉब्लम एक ही होता है, ऐसे केस में प्रॉब्लम क्या होता है कि जो इनपुट टैक्स क्रेडिट होती है, जो इनपुट टैक्स क्रेडिट का बेनिफिट होता है वो नहीं मिलता। तो इसीलिए आपको ये Place of Supply का कंसेप्ट ध्यान से समझना है जो मैंने आपको बताया। तो इस केस में आपका Place of Supply जो है वो कोलकाता नहीं बनेगा, इस केस में आपका Place of Supply क्या बनेगा, Place of Supply will be Nagpur. आप कहेंगे सर क्यों नागपुर, गुड्स तो गए कोलकाता, तो नागपुर क्यों ले रहे हो? तो इस केस में Place of Supply नागपुर इसीलिए है कि जो हमारा नागपुर का मिस्टर बी था उसके बिहाफ पे मैंने गुड्स मिस्टर सी को दिए हैं कोलकाता के। तो यहाँ पे जो कंसेप्ट अप्लाई होता है that is of third person.
तो थर्ड पर्सन जो है, थर्ड पर्सन मतलब जो पर्सन है जिसके बिहाफ पे हम किसी और को गुड्स सेंड कर रहे हैं, ट्रांसफर कर रहे हैं, सप्लाई कर रहे हैं, तो who is that person in this example? Mister B is the person in this example. So Mister B is sending the goods, Mister B is giving us the authority to send the goods, goods on the behalf of Mr. B to Mr. C, and that is why here in this example the place of supply will be Nagpur. And since the place of supply is Nagpur in the example, it will be considered as intra-state supply. And since it is an intra-state supply, कौन सा टैक्स लगेगा फिर? CGST and SGST. I hope this example is clear to you, because place of supply अगर theoretical factors में पढ़ने जाएंगे तो बहुत difficult लगेगा। अभी हम कुछ सिनेरियोज लेते हैं जो आपको ध्यान रखना है। अगर हम ध्यान से देखें तो सिनेरियोज है किसके बेसिस पे आपको पेपर में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, छोटे-छोटे एग्जांपल्स होते हैं वो आपको पूछे जाते हैं। अगर मैं ध्यान से देखूं कि गुड्स की अगर बात करें, गुड्स की, तो गुड्स में दो चीज़ें कवर होती है। There are two types covered under the concept of goods. One first point is जहां पे गुड्स का मूवमेंट हो रहा है। मूवमेंट का मतलब क्या होता है? गुड्स एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जा रहे हैं, एक जगह से दूसरे जगह पे जा रहे हैं। और दूसरा जो है वो है गुड्स का मूवमेंट ही नहीं हो रहा फिर भी सप्लाई है। ठीक है, सिंपल है। अगर आपको एक टीवी परचेस करना है, टेलीविजन, तो आप क्या करेंगे? आप एक शॉप में जाएंगे। समझो अभी बहुत बड़े-बड़े शॉप से हम एक विजय सेल्स का एग्जांपल लेते हैं। We have Vijay sales. Vijay sales के शॉप में आप गए, बहुत सारे टेलीविज़न आपको वहाँ देखने मिले। सो, आपने विजय सेल्स के शॉप में गए, विजय सेल्स का शॉप से फॉर एग्जांपल उनके बहुत सारे ब्रांचेस है, आप मुंबई के विजय सेल्स में गए। आप मुंबई के विजय सेल्स में जाओगे, वहाँ पे एक सेल्समैन रहेगा, सेल्समैन बोलेगा yes sir, which kind of television you are interested, वो सारे हमको डेमो देगा। और वो जो टीवी था वो टीवी कौन से शॉप में था, से फॉर एग्जांपल वो मुंबई के शॉप में था, तो वो मुंबई के शॉप में जो टीवी था वो आप वहाँ के मुंबई के शॉप से ही परचेस करते हो। तो गुड्स वहीं पे थे और वहीं से आपने परचेस कर लिए, मतलब वहाँ पे क्या है, नो मूवमेंट है, मूवमेंट नहीं है ना गुड्स का। जब आप उसको अपने घर पे लेके आओगे तो उसका मूवमेंट होगा, लेकिन गुड्स वहीं पे थे। लेकिन मूवमेंट के फैक्टर में क्या था हमारा एग्जाम्पल, मूवमेंट के फैक्टर में गुड्स जो है एक स्टेट से एक स्टेट से क्या हो रहा है, दूसरे स्टेट में जा रहा है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रैवल कर रहा है, तो गुड्स का फिजिकल मूवमेंट हो रहा है। तो अगर गुड्स का फिजिकल मूवमेंट होगा तो भी आपको ध्यान रखना है, गुड्स का अगर मूवमेंट नहीं होगा तो भी आपको ध्यान रखना है। नो मूवमेंट में तो बहुत सिंपल है कि अगर हम विजय सेल्स से टेलीविजन को ले रहे हैं तो Place of Supply क्या माना जाएगा, Place of Supply मुंबई माना जाएगा।
सो एग्जाम्पल काफ़ी इंपॉर्टेंट है जिससे आप अपने मैटर्स को क्लियर अप कर सकते हैं। तो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। देखो, आपने बहुत सारे टेलीविजन्स पे आर्टिस्ट के प्रोग्राम्स देखे होंगे। अगर हम एग्जाम्पल ले तो एग्जाम्पल में है हमारा पर्सन और वो है हमारा कपिल शर्मा। ठीक है, कपिल शर्मा अपने comedy nights with Kapil Sharma, बहुत सारा कॉमेडी के जो प्रोग्राम्स है वो देखे होंगे, तो उसमें कॉमेडी आर्टिस्ट जो है, ही इज़ द आर्टिस्ट. ठीक है, ये कौन है? आर्टिस्ट है। अभी इसने मुंबई में फ्लैट लिया है तो ये मुंबई में रहता है। अब ये जो कपिल शर्मा है ये क्या करता है, बड़े-बड़े इवेंट्स में परफॉर्म करता है। तो ये कपिल शर्मा ने अपने इवेंट के लिए मुंबई से, ये कहाँ गया मुंबई से, ये अपने इवेंट परफॉर्म करने के लिए, चलो एग्जांपल लेते हैं, मुंबई से ये गया दिल्ली। कहाँ गया? मुंबई से दिल्ली गया। किस लिए गया? मुंबई से दिल्ली किस लिए गया? वो इवेंट के लिए। वो उसका इवेंट था वहाँ पे दिल्ली में, रहता है मुंबई में, इवेंट के लिए दिल्ली गया है। अगर इवेंट के लिए वो दिल्ली गया है तो आपको मैं अगर पूछूं कि बताइए इस एग्जाम्पल में Place of Supply क्या होगा, what will be the place of supply if Kapil Sharma, an artist, a comedy artist staying in Mumbai, travels to Delhi for an event. तो वेरी वेरी सिंपल एग्जाम्पल दिया है मैंने ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए। तो इस कंसेप्ट में अगर हम बात करें तो इस कंसेप्ट में आपका Place of Supply क्या होगा, तो इस कंसेप्ट में आपका Place of Supply जो है वो होगा, Place of Supply क्या होगा यहाँ पे, Place of Supply होगा दिल्ली। क्यों दिल्ली होगा? बिकॉज आर्टिस्ट के बेसिस पे अगर देखा जाए तो आर्टिस्ट जहां जाके परफॉर्म करता है उसी प्लेस को Place of Supply माना जाता है। So artist is performing in Delhi, the place of supply will be Delhi. Artist is performing in, uh, Mumbai, the place of supply will be Mumbai. Artist is performing in Gujarat, the place of supply will be Gujarat. तो डू रिमेंबर दिस, आर्टिस्ट का हमने पॉइंट यहाँ पे देख लिया है। अभी कभी-कभी क्या होता है, बड़ी-बड़ी मशीन्स होती है, ठीक है। अभी हम दूसरा टाइप का सिनेरियो देखते हैं जो नॉर्मली पूछा जाता है। ये है मिस्टर एक्स लेते हैं अभी, बार-बार ए का एग्जाम्पल। अभी यहाँ पे क्या करेंगे हम, मिस्टर एक्स लेंगे, ठीक है। ये मिस्टर एक्स बैठा है इधर बॉक्स के अंदर, मिस्टर एक्स है यहाँ पे, और यहाँ पे एक, अ, दूसरा बंदा बैठा है बॉक्स के अंदर, इसको हम मिस्टर वाई के नाम से जानते हैं। मिस्टर एक्स जो है वो मुंबई का है, सेम एग्जाम्पल को ही कंटिन्यू कर रहा हूँ।
मिस्टर वाई जो है वो हमारा दिल्ली का पर्सन है। मिस्टर वाई कहाँ का है? मिस्टर वाई हमारा है दिल्ली का, और ये मिस्टर वाई का ऑफिस है वो है पंजाब में। कहाँ पे है? पंजाब में है। अब मिस्टर एक्स जो है, Mister X is doing what? Mister X is selling a machinery. ये क्या कर रहा है मिस्टर एक्स? मशीन को सेल कर रहा है, selling a machine of 10 crore. 10 करोड़ की मशीन है, काफी बड़ी मशीन है जो वाई को सेल करनी है। वाई कहता है कि ये जो मशीन है मिस्टर एक्स, एक काम करना, दिल्ली में मत सेंड करना, वो सेंड करना मेरा जो ऑफिस है च-, पंजाब में, वहां पे आप सेंड करिए। लेकिन प्रॉब्लम ये है इस सिचुएशन में कि जो ये मशीन है, ये मशीन इतनी बड़ी है, ह्यूज मशीन है ये, this is the huge machine, और ये इतनी बड़ी मशीन है कि ये मशीन पूरी की पूरी हम पंजाब एक बार में लेके नहीं जा सकते। अगर हमें मशीन को लेके जाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, मशीन के स्मॉल स्मॉल पार्ट्स को, मशीन को स्मॉल स्मॉल पार्ट्स में रिकॉर्ड करके, स्मॉल स्मॉल पार्ट्स को करके वहाँ पे पंजाब लेके जाना पड़ेगा, और वहाँ जाएंगे हम और वहाँ पे इंस्टॉल्ड कर देंगे। तो हमने सेम मिस्टर वाई ने हमको कहा ठीक है कोई इशू नहीं है, आप मशीन के लिए ट्रांसपोर्ट में उसको डालिए और पंजाब में लेके आइए। तो हमने कहा सर पूरी की पूरी मशीन एक साथ नहीं आ सकती, हम उसके पार्ट्स को लेके आएंगे और मिस्टर वाई जो हमारा आपका जो ऑफिस है पंजाब में वहाँ आके हम इंस्टॉल्ड करेंगे या असेंबल्ड करेंगे। ठीक है, इंस्टॉल्ड करेंगे या क्या करेंगे, असेंबल्ड करेंगे। तो ये दो वर्ड्स यहाँ पे मैं ध्यान से लिखता हूँ। हम वहाँ पे आएंगे और वहाँ पे क्या करेंगे, इंस्टॉल्ड करेंगे या फिर असेंबल्ड करेंगे। तो अगर हम इंस्टॉल्ड या असेंबल्ड कर रहे हैं तो ऐसे केस में बताइए Place of Supply क्या होगा। सो डू रिमेंबर दिस कि ऐसे केस में Place of Supply माना जाएगा पंजाब। ऐसे केस में Place, Place of Supply पंजाब माना जाएगा, Place of Supply दिल्ली नहीं होगा। Why? Because whenever the goods are installed or assembled, the place where the goods are installed or assembled will be considered as the place of supply.
जहां पे हम गुड्स को इंस्टॉल्ड करेंगे या जहां पे हम गुड्स को असेंबल्ड करेंगे वही हमारा Place of Supply माना जाएगा। ध्यान रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है जो यूजुअली आपके पेपर में पूछा जाता है और बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। बच्चे सोचते हैं कि मिस्टर वाई तो दिल्ली का है और Place of Supply दिल्ली कर देते हैं। ऐसा नहीं है। जहाँ पे भी हम Place of Supply को कंसिडर करने वाले हैं इस एग्जाम्पल में, वो होगा इंस्टॉलेशन का प्लेस या असेंबल्ड का प्लेस। जहां असेंबल्ड होगा, जहां इंस्टॉलेशन होगा, वही पार्ट को हम Place of Supply मानेंगे। I hope this example is clear to you. ठीक है, और एक एग्जांपल लेते हैं एक इंपोर्ट वाला, तो ताकि जो बेसिकली जो मेजर मेजर पॉइंट्स है वो आपके कवर अप हो जाएंगे। ठीक है, ये एक बंदा है इधर, मिस्टर ए लेंगे फिर से एक बार। मिस्टर ए जो है वो हमारा मुंबई में है। ठीक है, मिस्टर ए कहाँ का है? मुंबई का है। और ये जो मिस्टर ए है, ये दूसरा बंदा है, ये दूसरे बंदे का नाम है मिस्टर थॉमस, थोड़ा फॉरेनर का नाम लेते हैं, मिस्टर थॉमस। और मिस्टर थॉमस जो है वो हमारे सिंगापुर के हैं। कहाँ पे है? सिंगापुर। और मिस्टर थॉमस क्या कर रहे हैं? मिस्टर थॉमस मिस्टर ए को गुड्स सेल कर रहे हैं। मिस्टर ए को क्या कर रहे हैं? Goods sale. अभी ध्यान से समझना ये कंसेप्ट क्या कहना चाहता है। थॉमस जो है हमारे, थॉमस है सिंगापुर में, मिस्टर ए मुंबई में है, मतलब मिस्टर ए इंडिया के है, mister A is in India और थॉमस गुड्स को सेल कर रहे हैं। तो ऐसे केस में तो इंपोर्ट का फैक्टर है, ध्यान में काफी इंपॉर्टेंट, इंपोर्ट का फैक्टर है ना ये। सो, ऐसे केस में क्या है, इंपोर्ट का कंसेप्ट है। थॉमस जो है, थॉमस से हम इंपोर्ट कर रहे हैं। कौन इंपोर्ट कर रहा है? मिस्टर ए जो है मुंबई का, वो इंपोर्ट कर रहा है। लेकिन ये जो मुंबई का पर्सन है, इसका रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ पे है? मुंबई में है। हाँ, ये भी मैं आपको एक बार यहाँ पे लिख लेता हूँ, इसका रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ पे है? मुंबई में है। अभी थॉमस ने गुड्स को सेल कर दिया, गुड्स को सप्लाई कर दिया, और ये हमारा मुंबई एयरपोर्ट है, समझो ये हमारा मुंबई एयरपोर्ट है, ठीक है। This is what, this is our यहाँ पे करते दिस इज दी एयरपोर्ट. तो ये हमारा मुंबई का एयरपोर्ट है। एक एग्जाम्पल के लिए समझ लेना, ऐसा कुछ एयरपोर्ट नहीं है, लेकिन आपके एग्जाम्पल। गुड्स डायरेक्टली थॉमस के बेसिस पे मिस्टर ए के पास नहीं जाएंगे। गुड्स कैसे आएंगे? गुड्स यहां से एयरपोर्ट में आएंगे और एयरपोर्ट से गुड्स कहाँ आएंगे? मिस्टर ए के रजिस्टर्ड ऑफिस पे आएंगे। अब मिस्टर ए जो है उसका, उसका एक ब्रांच है, ठीक है, क्या है उसका? एक ब्रांच है गुजरात में, ये उसका यूनिट है, ये उसका यूनिट वन है और ये उसका दूसरा, इधर दूसरा यूनिट देखते हैं, दिस इज यूनिट टू, ये उसका मध्य प्रदेश में है। तो थॉमस ने एयरपोर्ट पे गुड्स सेंड कर दिए और मिस्टर ए ने क्या किया, गुड्स एयरपोर्ट से उसके रजिस्टर्ड ऑफिस पे नहीं लाए, एयरपोर्ट से सीधे गुड्स कहाँ सेंड कर दिए, कुछ गुड्स गुजरात भेज दिए और कुछ गुड्स को उसने उनके यूनिट नंबर टू पे मध्य प्रदेश में सेंड कर दिया। ठीक है, कंसेप्ट ध्यान से समझना काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ये एग्जाम्पल क्लियर हो गया तो आपको फिर Place of Supply में कभी कोई प्रॉब्लम फेस नहीं होगा। थॉमस सिंगापुर का बंदा है, थॉमस से मिस्टर ए ने क्या कर दिया, इंपोर्ट कर दिया। मिस्टर ए का रजिस्टर्ड ऑफिस मुंबई में है, लेकिन गुड्स डायरेक्टली थॉमस सिंगापुर से भेजेगा और मिस्टर ए के मुंबई रजिस्टर्ड ऑफिस में नहीं आएंगे, पहले एयरपोर्ट पे आएंगे। तो एयरपोर्ट, मुंबई के एयरपोर्ट पे गुड्स आ गए। मुंबई के एयरपोर्ट पे गुड्स आने के बाद अभी उसने क्या कर दिया, एयरपोर्ट से ही गुड्स को भेज दिया गुजरात में। उसका एक यूनिट गुजरात में है और दूसरा यूनिट उसका एमपी में है, तो दोनों के दोनों यूनिट्स में उसने गुड्स को सेंड कर दिया। अब ऐसे केस में Place of Supply क्या होगा, तो सिंपल है, आपको सिंपल चीज याद रखनी है जो मैं आपको बता रहा हूं, एंड दैट इज इंपोर्ट में Place of Supply हमेशा रजिस्टर्ड ऑफिस होता है जो इंपोर्टर का होगा। तो रजिस्टर्ड ऑफिस क्या है इंपोर्टर का, मुंबई, बिकॉज वो मुंबई का बंदा है, उसका रजिस्टर्ड ऑफिस मुंबई में है, फिर गुड्स कहीं पे भी सेंड करे उसका Place of Supply क्या माना जाएगा, मुंबई माना जाएगा, गुजरात और एमपी माना नहीं जाएगा। This is the point. I hope this example से आपका Place of Supply का कंसेप्ट क्लियर हुआ रहेगा। तो that was the part which we have learned about the Place of Supply. तो if you think that this example से आपके पॉइंट्स क्लियर हुए हैं तो अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें ताकि उनको भी पता चले हम किस तरीके से प्रिपरेशंस कर रहे हैं। GST का कंप्लीट कोर्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि GST इसी तरीके से एग्जाम्पल से पढ़े, सभी चीज़ें आपकी क्रिस्टल क्लियर हो जाए, तो, अ, डिस्क्रिप्शन को चेक करें, वहाँ से आपको पूरे के पूरे, अ, GST के सिंपल पॉइंट्स में एक्सप्लेनेशन वाले कंसेप्ट्स मिलेंगे। Thank you all of you, bye bye, take care.